अगर यहाँ से मैं इमेज ओपन कर लूँ, ये वाला हमने नेटवेस्ट एक ऐसा बैंक है जो कि आपको Business Bank Account की सर्विसेज प्रोवाइड करता है। इसके ऊपर आपका एक अकाउंट जो है वो रेडी हो चुका है आपकी LTD के ऊपर। जैसे ही आपका अकाउंट रेडी होगा तो यहाँ से आपको एक welcome kit आएगी। अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशंस आपको मिलता रहे। जी अस्सलाम वालेकुम, I am Zeeshan Haider from Ecomreels। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमने अपनी LTD के ऊपर UK में अपना फिज़िकली Bank Account किस तरह से ओपन करना है ताकि हम अपना एक जो वेरीफाइड ईबे UK site, UK market में हम सेल करें, तो उसके लिए हमें एक फिज़िकली Bank Account चाहिए अपनी LTD के ऊपर। अ, अभी LTD का नाम आया है तो आपने ऐसा नहीं करना कि अभी आपने जाके LTD बना लेनी है, 10-12 पाउंड जो लगते हैं LTD बनाने के बाद आपने अप्लाई कर देना है। वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। आज इंशाल्लाह मैं इस वीडियो में वो सारी डिटेल आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। ये थोड़ा सा टेक्निकल काम है, थोड़ा सा मुश्किल काम है Bank Account बनाना। तो इसके लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट होंगी, हमने कौन-कौन से Bank Account बनाने हैं, तो वो मैंने ट्राई की है कि आपको एक ही वीडियो में इंशाल्लाह सारे स्टेप बता दें, क्योंकि ये वाला जो फिज़िकली Bank Account है ये मैं या आप या हमारे जो कम्युनिटी के कुछ मेंबर हैं ये हर कोई नहीं बना सकता। तो हमने बनाना किस तरह से है, सबसे पहले मैं यहाँ पे अगर बात कर लूँ एक UK की साइट के ऊपर आता हूँ जो कि UK की गवर्नमेंट की साइट है, HRMC की अगर साइट के ऊपर आऊँ जहाँ पे हमने अपना बिजनेस रजिस्टर्ड किया होता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने एक कंपनी का नाम लिखा है एंटरप्राइजेस। तो जैसे ही मैं अगर इसको ओपन कर लूँ, ओपन करने के बाद यहाँ पे इसके सारे डायरेक्टर की डिटेल और इसका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है मुझे ईच एंड एवरीथिंग यहाँ से देखने को मिल जाएगी। ये इसका ओवरव्यू है कि इस डेट को इन्होंने रजिस्टर्ड की थी। मैं अगर पीपल के ऊपर क्लिक करता हूँ, यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है पीपल का, ताकि मैं देख लूँ कि इसके डायरेक्टर कितने हैं। तो अगर मैं नीचे स्क्रॉल डाउन करूं तो यहाँ से मुझे सारा क्लियर इमेज आ गई कि इनके पास इस टाइम 8 ऑफिसर हैं, जिन्होंने 6 ऐसे बंदे हैं जो कि रिज़ाइन कर चुके हैं और 2 एक्टिव, अ, जो हैं डायरेक्टर हैं। कहने का मकसद ये है कि यहाँ पे इनकी जो नेशनैलिटी है यहाँ से ब्रिटिश है और कंट्री ऑफ रेजिडेंस यहाँ पे इंग्लैंड। एक चीज़ आपने नोट करनी है कि फॉर एग्जांपल आपकी कंपनी जो है वो UK में रजिस्टर्ड है यूजिंग पाकिस्तानी डायरेक्टर। Pakistan का जो डायरेक्टर है वो पाकिस्तानी बेस है, लेकिन आपका जो बिजनेस है वो UK में रजिस्टर्ड है। तो आपको एक UK का एक ऐसा बंदा चाहिए जो कि रेजिडेंस UK का हो, जिसको आप 50% जो है वो ऑनरशिप देंगे अपने अकाउंट की।
तो जब आप उसको 50 परसेंट ओनरशिप देंगे तब वो एलिजिबल होगा आपके नाम पे एक फिजिकली bank account open कर सके। होगा क्या, मैं मुकम्मल आपको बता दूंगा। आपने अपने ही लैपटॉप के ऊपर ऑनलाइन एप्लीकेशन को फिल करना है अपने नाम के ऊपर। उसने जस्ट उस बैंक में जाके साइन करने हैं, बाकी वेरिफिकेशन सारी आपने करनी है। आपने अपना passport देना है, सेल्फी आपकी ले जाएगी, वेरिफिकेशन होगी, वो आपने खुद अपनी सेल्फी अपलोड करनी है। उसका काम होगा उसके बिहाफ के ऊपर, इस कंपनी के बिहाफ के ऊपर वो जस्ट साइन करेगा कि मैं इसको ऑथोराइज कर रहा हूँ कि ये वाला जो है वो हम मिल के एज अ पार्टनरशिप कंपनी को रन कर रहे हैं, तो वो आपके नाम के ऊपर एक फिजिकली bank account जो है वो अलॉट हो जाएगा, वो business bank account होगा। तो वो हमने किस तरह से बनाना है, उससे पहले मैं एक चीज़ आपसे ना शेयर करना चाह रहा हूँ कि फॉर एग्जांपल आपने ये वाला एक UK की नेशनैलिटी का बंदा ऐड कर दिया, आपने ऐसे ही ऐड नहीं कर देना, कोई भी UK का बंदा हमने ऐड कर दिया तो नहीं ऐड करना आपने। तो जैसे ही आप कोई भी UK का बंदा ऐड करेंगे तो आपने उसको इन्फॉर्म भी करना है कि भाई मैं आपको अपनी कंपनी के अंदर एज अ Director ऐड करना चाह रहा हूं, तो क्या मुझे आप अलाउ करेंगे। आपने सबसे पहले उनसे प्रॉपर बात कर लेनी है कि हम ये वाला बिजनेस है और इस तरह करके हमें हम एक bank account बनाना चाह रहे हैं, हम आपको एज अ Director ऐड करना चाह रहे हैं, इसमें आपका कोई इशू नहीं होगा, ना आपकी पेमेंट लगेगी, आपका कोई इशू नहीं होगा, जस्ट हम आपको एज एन Director ऐड करना चाह रहे हैं। तो जैसे ही आप उसको Director ऐड करेंगे तो उसके पास एक इस तरह का welcome notification जाएगा, कांग्रेचुलेशन कि आप इस कंपनी के अब Director बन चुके हैं। वेरी सेकंड डे उसके पास इस तरह के तीन चार कंपनी के एचआरएमसी की तरफ से लेटर जाएंगे, अथेंटिकेशन कोड जाएगा, लेटर जाएगा, welcome letter जाएगा कि आप इस कंपनी के 50% जो है वो पार्टनरशिप ऑनर बन चुके हैं, Director बन चुके हैं। तो बताने का मकसद ये है कि होता ये है कि लास्ट टाइम हमने एक कम्युनिटी में से एक मेंबर की रिक्वेस्ट देखी थी, उसने अपने UK का जो पार्टनर था उसको नहीं बताया था, ऐसे ही उसने कंपनी के अंदर उसका नाम डिटेल ऐड कर दी थी। तो वेरी नेक्स्ट डे उसको जब ये लेटर गए तो उसने ऑन the spot उसको रिमूव करवाया कि भाई मैं डिसेबल पर्सन हूँ, ठीक है, UK की ही गवर्नमेंट मुझे सपोर्ट कर रही है, तो मैं अब Director ऐड हो चुका हूं, तो UK की गवर्नमेंट देखेगी कि ये बंदा अपना खुद का बिजनेस शुरू करने लगा है, तो हम फिर इसको सपोर्ट नहीं करेंगे। तो जब आप UK में कोई भी अपना पर्सनल बिजनेस स्टार्ट कर लें, इवन कि आप डिसेबल हों, तब UK की गवर्नमेंट आपको सपोर्ट करना छोड़ देगी। तो इस चीज़ में आपने ख्याल रखना है। ये थोड़ी सी ज़रूरी और नोटेबल बातें थी जो कि मैंने आपको बतानी थी। उसके बाद हम स्टार्ट कर लेते हैं कि जी हमने अपनी कंपनी के अंदर UK बेस एक जो रेजिडेंस है वो एज अ Director भी ऐड कर लिया। नेक्स्ट स्टेप क्या होगा?
नेक्स्ट स्टेप होगा कि हम कितनी किस्म के और कौन कौन से बैंक बना सकते हैं। यहाँ पे अगर मैं गूगल के ऊपर आऊँ और यहाँ पे मैं सर्च कर लूँ NatWest international business account, ये एक ऐसा बैंक है जो कि इंटरनेशनली ही आप बना पाएंगे, अपने मोबाइल से या अपने वेब ब्राउज़र से आप बना पाएंगे। ऑनलाइन इंटरनेशनल बैंक आपको देंगे। ये सारा काम आप इंटरनेट के थ्रू कर सकते हैं, आप डेबिट कार्ड आर्डर करवा सकते हैं। तो जैसे ही मैं इस बैंक को यहाँ से ओपन कर लेता हूँ ताकि मैं आपको सारे स्टेप बता दूँ कि आपने इस बैंक को फिलअप किस तरह से करना है। ये एक इंटरनेशनल बैंक अकाउंट है, इसमें आपको पियोनियर की तरह दो तीन चार करेंसी भी मिल सकती हैं। तो जैसे ही इनकी वेबसाइट ओपन होगी तो यहाँ से आप इनके सारे अकाउंट देख सकते हैं। ये तो हमने नीचे स्क्रॉल डाउन करना है तो यहाँ पे सारे आपको इनके ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पे स्टार्ट मोबाइल एप्लीकेशन, यहाँ से आपने नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा learn more about our business, इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है। तो यहाँ से इनकी जो ऑफिशियल साइट है वो ओपन हो चुकी है। तो आपने यहाँ से नीचे स्क्रॉल डाउन करना है तो आपको यहाँ से एक ऑप्शन नज़र आएगा apply for a business bank account, आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आपसे ये दो ऑप्शन पूछ रहा है कि आप नए कस्टमर हैं या आप हमारे पुराने कस्टमर हैं। इस टाइम हम जो है टोटली न्यू कस्टमर हैं, तो आपने ये सारी डिटेल आपने ऐड कर लेनी है। अगर मैं थोड़ा सा ऊपर करूं, जहां पे भी आपका बिजनेस जो है वो रजिस्टर्ड है, आपने वो अपना ऑप्शन चूज़ करना है। फॉर एग्जांपल मैं थर्ड वाला चूज़ कर रहा हूं, तो यहाँ से ये मुझे पूछ रहा है कि आप अपनी कंपनी बताएं कि आप अपनी कंपनी पार्टनरशिप बेस है या LTD के ऊपर है या आप सोल ट्रेडर हैं। तो इस टाइम हम जो है वो लिमिटेड कंपनी के ऊपर हैं। तो ये सारे जो प्रोसेस हैं, जो स्टेप हैं, आपने अपने हिसाब से कंप्लीट करके अपनी डिटेल ऐड कर लेनी है। जब आप सारी डिटेल फिल आउट कर लेंगे, फिल आउट करने के बाद जो आपका बिजनेस रजिस्टर्ड एड्रेस होगा, कंपनी का एड्रेस होगा, उसके ऊपर नेटवेस्ट जो बैंक है ये आपको एक welcome kit भेजेगा। उस welcome kit के अंदर होगा क्या, वो मैं सारी आपको डिटेल बता देता हूँ। तो अगर यहाँ से मैं इमेज ओपन कर लूँ, ये वाला हमने नेटवेस्ट एक ऐसा बैंक है जो कि आपको business bank account की सर्विसेज प्रोवाइड करता है ऑनलाइन। इसके ऊपर आपका एक अकाउंट जो है वो रेडी हो चुका है आपकी LTD के ऊपर। जैसे ही आपका अकाउंट रेडी होगा तो यहाँ से आपको एक welcome kit आएगी। Welcome kit के अंदर क्या क्या होगा ये आप सारी चीज़ें देख लें। ये सारा कुछ बताने का मकसद क्या है, ये मकसद इसलिए है कि भाई आपने कम्युनिकेट करना है अपने उस डायरेक्टर को जो आपने अपनी LTD के अंदर एज अ पार्टनरशिप के तौर पे ऐड किया होगा फिफ्टी फिफ्टी परसेंट। ये कोई मतलब बहुत आसानी से नहीं हो जाता, आपने उनको अच्छे से गाइड करना है, उनको कम्युनिकेट करना है कि भाई आ, आपको मैं एज अ डायरेक्टर ऐड कर रहा हूँ, इसमें आपके ऊपर टैक्सेस या किसी भी किस्म का कोई भी टैक्स अजम्पशंस नहीं होगा, ये सारी हमारी कंपनी के ही ऊपर होगा, मैं ही ऑनर हूँ इस कंपनी का, टैक्सेशन जो है, कोई भी प्रॉब्लम होगी, मैं ही इसको फेस करूँगा। आपने उसको टोटली फ्रीडम देनी है, आपने उसको रियलाइज़ करना है कि हम कोई इलीगल काम नहीं कर रहे, हमारे पास सेकंड ऑप्शन कोई है ही नहीं, यही वाला एक ऑप्शन है। तो आपने उनको इस तरह से गाइड करना है प्रॉपर। तो मैं ये सारी वीडियो कंप्लीट डिटेल में इसलिए बता रहा हूँ कि ताकि आपको आइडिया हो कि जो डायरेक्टर हम ऐड कर रहे हैं उनके पास हमारे डॉक्यूमेंट किस तरह के जाएंगे, कौन कौन से जाएंगे, कितने दिन के बाद जाएंगे। तो जैसे ही ये वेलकम किट जाएगी आपके उस पार्टनरशिप डायरेक्टर के पास, तो ये वेलकम किट एक्सेप्ट करने के बाद ये आपका जो डायरेक्टर होगा वो साइन करेगा, जी ठीक है मैं इसको एक्सेप्ट कर रहा हूँ। तो जैसे ही वो आपका जो डायरेक्टर होगा वो इस वेलकम किट को एक्सेप्ट करेगा, ऑन द स्पॉट आपका जो अकाउंट है वो एक्टिव हो जाएगा। अगर ये वाली वेलकम किट वो एक्सेप्ट नहीं करता या डिलीवर नहीं होती, तब तक आपका जो अकाउंट है वो डिसेबल रहेगा, इनएक्टिव रहेगा, आप उसको यूज़ नहीं कर सकते। इवन कि आपके पास सोर्ट कोड आ गया या आपके पास बैंक अकाउंट नंबर आ गया, वो वायबल नहीं होगा जब तक कि ये वेलकम किट एक्सेप्ट नहीं हो जाती। एक्सेप्ट होने के बाद जैसे ही एक्सेप्ट होगी तो वो उसी टाइम आपका जो अकाउंट है वो एक्टिव कर देंगे। क्योंकि देखिए हमारे पास कोई और ऑप्शंस नहीं है फिजिकली बैंक बनाने का। ये one and only one option था जो कि मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। हमारे केस में हमने दो या तीन ऐसे बैंक अकाउंट बनाए हैं, मैंने नहीं, <laughs> हमारी टीम में कुछ ऐसे पर्सन हैं जिन्होंने अपने रिलेटिव्स का यूज़ करके बैंक अकाउंट बनवाए हैं और उनके जो अकाउंट हैं वो चल रहे हैं। लास्ट वीडियो में हमने आपके साथ एक जो UK का ईबे का अकाउंट बनाना भी हमने आपको बता दिया था फिजिकली बैंक अकाउंट का। यहाँ पे दो चीज़ें मैं और मजीद ऐड करना चाह रहा हूँ कि यहाँ से मैं आपको बता देता हूँ कि कौन-कौन से बैंक जो है वो हम अपनी LTD के ऊपर बना सकते हैं। पहला जो है वो नेस्ट वेस्ट एक बैंक है, आप ये बना सकते हैं, ये <laughs> one of my favourite bank account है। उसके बाद हम जो है बार्कलेज का एक बैंक अकाउंट है, वो आपको एक business online international business bank account की सर्विसेज प्रोवाइड करता है। इन केस आपका जो डायरेक्टर है वो UK बेस होना चाहिए, 50% उसकी ओनरशिप होनी चाहिए। उसके बाद जो बैंक है bank of Scotland, bank of Scotland और नेट वेस्ट बहुत ज़बरदस्त बैंक अकाउंट है, आसानी से जो है वो आप बन जाते हैं। जो बार्कलेज है ये थोड़ा सा ट्रिकी है, ट्रिकी इस सेंस में है कि इसके लिए डॉक्यूमेंटेशन चाहिए होगी, फिजिकली अपीयरेंस चाहिए होगी और ये बायोमेट्रिक वगैरह, ये थोड़ा सा एक लंबा प्रोसेस है। आपने इसको बैंक ऑफ स्कॉटलैंड के लिए अप्लाई करना है, सॉरी बैंक ऑफ स्कॉटलैंड के लिए और नेट वेस्ट के लिए, ये दोनों थोड़े से अच्छे हैं। हमारे जो एक्सपीरियंस के मुताबिक इनका जो सक्सेस रेट है हंड्रेड परसेंट रहा है। तो आई होप कि ये एक छोटी सी क्विक वीडियो में आपको सारी अंडरस्टैंडिंग होगी होगी। मेरी हमेशा से <laughs> यही ट्राई रहती है कि मैं आपको एक अथेंटिक नॉलेज प्रोवाइड करूं।
क्योंकि मैंने रियलाइज़ किया है कि जो फ्री का कोर्सेज होता है उसको लोग अप्रिशिएट नहीं करते। अगर मैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में एज अ पार्टनरशिप करके अपने यही कोर्सेज सेल करना स्टार्ट कर दूं तो मुझे अपने ऊपर इतना ट्रस्ट है कि मेरे लाखों में कोर्स बिकेंगे। लेकिन मैं मैं नहीं चाह रहा, मैं चाह रहा हूँ कि मैं अपनी कम्युनिटी को, मेरी कम्युनिटी बहुत छोटी है, मैं चाह रहा हूँ कि मैं इस अपनी छोटी सी कम्युनिटी को बढ़ाऊँ, मैं अपनी एक कम्युनिटी बनाना चाह रहा हूँ, फ्री में हर चीज़ें जो है वो फ्री में देना चाह रहा हूँ। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि जी मैं ईबे के कोर्स सिखाने लग जाऊँ, आपके पास ईबे का अकाउंट तक ही नहीं है और आपको पहले ही मैं कह दूं आप जो है जिक एनालिटिक का टूल बाय कर लो, ऑटो डी एस का टूल बाय कर लो, और उसकी वर्थ क्या है, twenty five plus dollar per month उसकी सब्सक्रिप्शन कॉस्ट है। इट मीन्स के आप कमा कुछ भी नहीं रहे। मैं आपसे स्टार्टिंग में ही आपके इन्वेस्ट करवा दूं और इन्वेस्ट के बाद आपका अकाउंट सस्पेंड हो रहा है या आपका अकाउंट नहीं बन रहा, तो इस चीज़ का फ़ायदा नहीं है। मैं इंशाल्लाह ट्राई हमेशा से ये करता हूँ कि आपको मैं ब्रेक इवन से स्टार्ट करूँ, मैं ज़ीरो से स्टार्ट करूँ, मैं आपको एक ऐसी प्रोडक्ट हंटिंग बताऊँ कि आप आज लिस्ट करो, वेरी नेक्स्ट डे या एक वीक के बाद आपको ऑर्डर आना स्टार्ट हो जाए। जो ऑर्डर आए उस अमाउंट को आप इन्वेस्ट करो टूल्स के अंदर। आप जेब से लगा रहे हो, ठीक है, आप ऑर्डर फुलफिलमेंट स्टार्ट में अपनी पॉकेट से लगा रहे हो, लेकिन वो पॉकेट से लगाने के बाद जो आपको बेनिफिट हो रहा है, जो प्रॉफिट हो रहा है, उनको आप इन्वेस्ट करो टूल्स के ऊपर या अदर एक्टिविटीज़ के ऊपर, ताकि आप अपने सिस्टम को ऑटोमेट कर सके, आप अपने टाइम को कंज्यूम कर सकें। खैर ये लंबी बातें हो रही हैं, तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। अब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।